Welcome to my channel DebitYourKnowledge. आज हम लीव encashment कैलकुलेशन के बारे में सीखेंगे डिफरेंट सिचुएशन में, जैसे LTC, Resignation और retirement. सबसे पहले LTC का केस देख लेते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि LTC के दौरान हम तब मैक्सिमम 10 दिन की अर्नड लीव को हम एनकैश करवा सकते हैं। इसका कैलकुलेशन कैसे होगा हम आगे देखेंगे। पहले आप रूल जान लीजिए कि हम द मैक्सिमम 10 दिन की अर्नड लीव को एनकैश करवा सकते हैं एट अ टाइम, एक समय पर। पर कुछ कंडीशन है जो हमें फुलफिल करनी है। कंडीशन नंबर 1 ये है कि जब भी आप LTC अवेल करते समय अर्नड लीव को एनकैश करवाते हैं, एनकैश करवाने के बाद आपके पास 30 दिन की अर्नड लीव बैलेंस में बची होनी चाहिए। मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, जब भी आप LTC अवेल करते हैं तो उस दौरान आप जब अर्नड लीव को एनकैश करवाते हैं, अर्नड लीव को एनकैश करवाने के बाद आपके पास 30 दिन की ईएल, मिनिमम 30 दिन की ईएल आपके लीव अकाउंट में बैलेंस बचा होना चाहिए। ठीक है, कंडीशन नंबर 1 ये है। कंडीशन नंबर 2 ये है कि आप अपने एंटायर करियर में या फिर थ्रू आउट योर सर्विस केवल 60 दिन की ही अर्नड लीव को एनकैश करवा सकते हैं जब भी आप LTC अवेल करेंगे। ठीक है, अब कैलकुलेशन देख लेते हैं लीव encashment का। LTC के दौरान जब आप अपनी अर्नड लीव को एनकैश करवाते हैं, बहुत आसान फॉर्मूला है। Basic salary plus DA multiply by आप कितनी अर्नड लीव एनकैश करवा रहे हैं LTC के दौरान, 10 होनी चाहिए या फिर 10 से कम, डिवाइडेड बाय 30। एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे बेसिक सैलरी 27,100 ली है, इसी का मैंने डीए निकाला है 34%, तब मेरा आ जाता है 9214। ठीक है, मल्टीप्लाई बाय मैंने 10 अर्न लीव पूरी मैक्सिमम जितनी लिमिट है मैंने पूरी LTC के लिए ले ली, इसलिए मैंने यहाँ 10 लिखा है, डिवाइडेड बाय 30। ठीक है, एक बात का ध्यान रखना है, ये 10 होगा या फिर लेस देन 10 होगा। तो मेरा आंसर आ जाता है लीव encashment का 12,105 रुपीज़। ठीक है, मुझे इतना अमाउंट मिलेगा LTC के दौरान अगर मैं ईएल एनकैश करवाती हूँ और मैंने यहाँ पे 10 दिन की ईएल एनकैश करवाई है। नेक्स्ट सिचुएशन आती है Resignation की। Resignation के दौरान भी आपको लीव encashment मिलेगा आपकी अर्न लीव के लिए। पहली बात आपको ध्यान रखना है कि आपको केवल अर्न लीव का ही एनकैश करवा सकते हो, आप एचपीएल को एनकैश नहीं करवा सकते Resignation के केस में। मैंने क्या बोला, आप केवल अर्न लीव को ही एनकैश करवा सकते हो, half pay लीव को एनकैश नहीं करवा सकते। देखते हैं कैलकुलेशन कैसे होगा इसका। स्टेप नंबर 1 यहाँ पे यह है कि आपने कितनी ईएल यूज़ नहीं करी, जिस दिन आप, आपका Resignation हो रहा है उस दिन आपकी ईएल कितनी बची हुई है, मतलब वही है अनअवेल्ड ईएल डिवाइडेड बाय 2। ठीक है, पर यहाँ पे एक लिमिट है, आप केवल मैक्सिमम 150 डेज की ईएल ही एनकैश करवा सकते हैं अगर आप रिज़ाइन करते हैं तो। ठीक है, स्टेप 2 वही है, बिल्कुल आसान है, basic salary plus DA multiply by कितनी आपकी अनअवेल्ड ईएल है जिसकी लिमिट 150 है जो मैंने आपको बताया, और डिवाइडेड बाय 30।
फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल दिया है कि समझ लीजिए Resignation दिया है मैंने और मेरे पास ई एल 200 बची है, तो मैं 200 को डिवाइड कर दूंगी 2 से, तो मुझे केवल 100 दिन की ई एल ही एनकैश होगी। ठीक है, अब बाकी समझ लेते हैं स्टेप 2 कैसे होगा। मेरी बेसिक सैलरी समझ लीजिए 27,100 है, मुझे इस पर डी ए 34% मिल रहा है, तो मैंने लिख दिया 9214 मल्टीप्लाई बाय कितनी ई एल मिल रही है, मतलब मैं कितनी ई एल एनकैश करवा सकती हूँ, 100, मैंने अभी आपको ऊपर बताया, तो मल्टीप्लाई बाय 100 डिवाइड बाय 30, तो मेरे पास आंसर आ जाएगा 1,21,047 रुपीज़। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट leave encashment आता है retirement केस का। Retirement के केस में आप अर्न लीव और एच पी एल लीव दोनों ही एनकैश करवा सकते हैं, पर कुछ रूल्स हैं, उसको फॉलो करके हम अपनी अर्न लीव और half pay लीव की कैलकुलेशन करते हैं। तो सबसे पहले हम फॉर्मूला देख लेते हैं कि क्या होता है। अर्न लीव के encashment का फॉर्मूला होता है basic salary plus D A multiply by number of unavailed earn leave, मतलब कितनी अर्न लीव आपने इस्तेमाल नहीं करी है या कितना बैलेंस बचा आपके retirement के समय, अर्न लीव का कितना बैलेंस बचा जब आप रिटायर होते हैं, डिवाइड बाय 30। यहाँ पे number of unavailed leave, unavailed earn leave वो मैक्सिमम 300 डेज की होनी चाहिए, 300 डेज से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Half pay लीव कैसे निकालेंगे? Half pay लीव आपको तभी मिलेगी अगर आपकी earn leave less than 300 days है retirement के समय। इस बात का ध्यान रखना। मैंने क्या बोला कि half pay लीव तभी मिलेगी अगर आपकी earn leave less than 300 days है retirement के समय। फॉर्मूला देख लेते हैं, basic salary plus DA divided by 2 multiply by कितनी एच पी एल आपको अलाउ है, कितनी एच पी एल आपको अलाउ है retirement के समय एनकैश के लिए। ठीक है, और यहाँ पे एक रूल है कि आपकी E L plus H P L equal to 300 days होना चाहिए। अभी मैं आगे बताऊंगी कि इसका मतलब क्या है। डिवाइडेड बाय 30। बस एक बात अपने दिमाग में रखना कि आपको एच पी एल तभी मिलेगी अगर आपकी earned leave less than 300 days है। यही मैंने यहाँ पे समझाया है ये फॉर्मूले के साथ। E L plus H P L equal to 300 days होता है हमेशा। समझ लीजिए कि retirement के समय आपको ना हमेशा ई एल पे फोकस रखना है, फिर ई एल से ही पता चलेगा कि आपको एच पी एल मिलेगा या नहीं मिलेगा, कि retirement के समय आपके पास कितना ई एल बचा है उसी से ही हमें पता चलेगा कि आपको एच पी एल मिलेगा या नहीं मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल retirement के समय मेरे पास 300 ई एल है, तो इस केस में मुझे एच पी एल मिलेगा ही नहीं, क्योंकि फॉर्मूला क्या बोलता है, E L plus H P L equal to 300। अगर मेरे पास ई एल 300 बची है तो इक्वल टू 300 करने के लिए यहाँ पे तो मुझे ज़ीरो रखना पड़ेगा ना एच पी एल को। पहला केस ये हुआ। सेकंड केस ये समझ लीजिए retirement के समय मेरे पास 200 ई एल है, 200 ई एल है तो मेरे पास मुझे कितना एच पी एल मिलेगा? इस केस में एच पी एल मिलेगा क्योंकि यहाँ पे E L less than 300 days है, तो यहाँ पे मुझे तो इक्वल टू 300 बनाना है ना, मुझे तो इक्वल टू 300 बनाना है, तो इस केस में मुझे 100 रुपीज़ का एच पी एल मिल जाएगा, चाहे आपकी एच पी एल हंड्रेड से ज़्यादा क्यों ना हो, चाहे आपकी एच पी एल हंड्रेड से ज़्यादा क्यों ना हो आपके retirement के केस में, पर आपको केवल सौ रुपये का ही, सौ सॉरी सौ दिन का ही एच पी एल एनकैश होकर मिलेगा। थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं। समझ लीजिए retirement के समय मेरे पास ई एल वन फिफ्टी थी, ठीक है, तो इस केस में मुझे एच पी एल कितना मिलेगा? देखो एच पी एल आपके पास कितना बचा है retirement के समय, ये लेना देना नहीं है, इस बात का हमें लेना देना ही नहीं है। आपको लेना देना है केवल इस ई एल का और इस थ्री हंड्रेड का, ठीक है। अगर आपका ई एल थ्री हंड्रेड से कम है तब आपको एच पी एल मिल जाएगा। और एच पी एल कैसे आएगा? थ्री हंड्रेड में से ई एल माइनस कर दीजिए। जैसा यहाँ पे मेरे पास ई एल वन फिफ्टी डेज है, थ्री हंड्रेड में से मैंने माइनस कर दिया वन फिफ्टी को, मेरे पास एच पी एल भी वन फिफ्टी की आ गई। एक और एग्जाम्पल है, समझ लीजिए retirement के समय मेरे पास ई एल वन नाइन्टी डेज की बची थी, तो एच पी एल कितनी मिलेगी? थ्री हंड्रेड डेज में से माइनस कर दूंगी, वन टेन आ जाएगा। तो इस तरीके से आपका ई एल और एच पी एल कैलकुलेट होगा लीव encashment के लिए। अब प्रॉपर एग्जाम्पल देखते हैं। केस वन है कि जिसमें आपका E L equal to three hundred days है। मैंने आपको पीछे बताया था अगर ई एल थ्री हंड्रेड डेज है तो, तो आपको एच पी एल मिलेगा ही नहीं। यहाँ पे देखिए retirement के समय ई एल थ्री हंड्रेड डेज है, H P L one fifty days है, जो कि आपको मिलेगा ही नहीं। एच पी एल पे आपको कोई encashment मिलेगा ही नहीं। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि ई एल थ्री हंड्रेड डेज है और हमारा फॉर्मूला है ना कि E L plus H P L equal to three hundred days होना चाहिए, पर यहाँ पे तो फोर फिफ्टी डेज हो गया, तो हमें इसे थ्री हंड्रेड डेज ही लेना है। और थ्री हंड्रेड डेज हम सबसे पहले ई एल से ही लेंगे, एच पी एल से नहीं ले सकते, क्योंकि एच पी एल तभी मिलती है अगर आपका E L less than three hundred days से कम हो, ठीक है, लेस देन थ्री हंड्रेड डेज हो, मतलब कि थ्री हंड्रेड डेज से कम हो। जैसे मैंने आपको पीछे बताया, उस फॉर्मूले को याद रखो तो आपको सब समझ में आ जाएगा। अब हम कैसे कैलकुलेट करेंगे ई एल को? बेसिक सैलरी प्लस डी ए, कितनी अनअवेल्ड ई एल है, मतलब यहाँ पे तो थ्री हंड्रेड डेज हो गई, यहाँ पे थ्री हंड्रेड डेज हो गई, डिवाइडेड बाय थर्टी। समझ लीजिए मेरी बेसिक सैलरी twenty seven thousand one hundred है, जिसपे मुझे D A nine two one four मिल रहा है, थ्री हंड्रेड का मेरा ई एल है जो कि retirement में बचा हुआ था, डिवाइड बाय थर्टी, तो इतना लीव encashment आपको मिल जाएगा आपकी अर्न लीव पे, और एच पी एल पे कुछ नहीं मिलेगा। केस नंबर टू है कि अगर आपका E L less than three hundred days है, तो इस क्वेश्चन में मेरा ई एल टू हंड्रेड डेज है और H P L one fifty days है, ठीक है, तो आपको ई एल टू हंड्रेड डेज का तो पूरा मिलेगा, ठीक है, ई एल टू हंड्रेड डेज का तो पूरा मिलेगा, पर क्या एच पी एल पूरे वन फिफ्टी डेज का मिलेगा? बिल्कुल नहीं मिलेगा। मैंने आपको क्या कहा था, दोनों को मिलाकर E L plus H P L दोनों को मिलाकर कितना होना चाहिए? थ्री हंड्रेड डेज होना चाहिए। तो थ्री हंड्रेड डेज में से अगर आप दो सौ की दो सौ ई एल ले चुके हैं तो कितना बचा?
हंड्रेड बचा ना, इतना एच पी एल आपको मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पे हम कैलकुलेशन कर लेते हैं encashment का। सबसे पहले हम ई एल का कर रहे हैं। यहाँ पे मेरी बेसिक सैलरी 27,100 है, सेम ही एग्जाम्पल लेके चल रही हूँ मैं बेसिक सैलरी और डीए का, और डीए है 9214 मल्टीप्लाई बाय आपको 200 तक का ई एल मिल रहा है, आपकी ई एल 200 थी retirement के समय, डिवाइड बाय 30, इतना ई एल का encashment हो जाएगा। एच पी एल का कैसे निकालेंगे, basic salary plus DA divided by 2, क्योंकि हाफ पे लेना है, तो कितना आता है 18157 मल्टीप्लाई बाय कितनी एच पी एल अलाउ है, 100 ही अलाउ है, पर 150 थी लेकिन आपको केवल 100 ही मिलेगी क्योंकि E L plus H P L equal to 300 always, divided by यहाँ पे कितना आएगा, डिवाइडेड बाय 30। ठीक है, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 60,523 रुपीज़। इतना आपका एच पी एल का कैलकुलेशन हो गया। I hope आपको समझ में आ गया कि कैसे करते हैं ई एल और एच पी एल का encashment और बाकी Resignation और, uh, LTC के केस में। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you very much, bye bye.